कि फौजी देख के आपने प्यार किया है पैसे की भूख है आपको।
मॉर्निंग वॉक पे जाती हूँ टहलने और वो मतलब ड्यूटी कर रहा था उस समय। वो मुझे बुलवा मतलब मेरे पास आता है और बोलता है कि मैं आपसे मतलब आप मैं मतलब बहुत सारी हरकतें ऐसी करता था सर। कभी कहता कि तूने किसी और से शादी की तो मैं उस हुआ कि तुम घर क्यों नहीं लेके जा रहे हो? मुझे सिर्फ़ होटल होटल में तुम घुमा रहे हो, मुझे घर क्यों नहीं लेके जा रहे हो? वहाँ पे भी वो बस यही कह रहा है कि किराए के मकान में रहो। यहाँ पे जब मैं ड्यूटी से मतलब छुट्टी मेरी ख़त्म हो जाती है, तब मैं मतलब तब लेके चलूँगा मैं। अभी तुम किराए
नमस्कार दोस्तों, मैं ANGARA LAL। प्यार, लव मैरिज, प्रेमिका को प्रेमी लेकर फरार और बाद में पकड़े गए, उनके साथ मारपीट, सजा, तमाम वगैरह वगैरह आप न्यूज खबर सुने होंगे। और उन्हीं खबरों में से एक ऐसी खबर आज आपको सुनने को मिलेगी जिसे जानकर आप चौंक जाएंगे। अयोध्या में एक फौजी जो देश की सेवा करता है, वो ड्यूटी करने कुछ वर्ष पहले अयोध्या धाम आता है, प्रभु श्री राम जी की नगरी में। और वहीं अयोध्या धाम में एक लड़की सुबह टहलने को निकलती है, जिससे लड़की से और ल-, उस फौजी से मुलाकात होती है और दोनों में प्यार हो जाता है। और प्यार इस कदर हुआ कि दोनों एक दूसरे से साथ जीने और मरने की कस्में खाए। फौजी और वो लड़की होटल में एक दूसरे से रिलेशन रखने लगे। जब कुछ समय बीता तो लड़की ने शादी के लिए कहा, तो फौजी ने शादी भी किया अयोध्या धाम के एक मंदिर में शादी हुआ, जिसमें लड़का अकेले और लड़की के परिजनों ने भी, अ, उस शादी में हिस्सा लिया। बाद में ये पता चला कि इस लड़की का एक बेटा हुआ और फौजी का ट्रांसफ़र दूसरे जगह हो गया। और ट्रांसफ़र होते ही उस फौजी ने उस लड़की को छोड़ दिया। अब लड़की दर दर की ठोकरें खा रही है, न्याय की गुहार लगा रही है कि मेरा पति मुझे छोड़ दिया है और फौजी जो है अब मानने को तैयार नहीं है। लेकिन उससे पहले उन दोनों का प्यार इस कदर था कि दोनों एक दूसरे के साथ मर मिटने की कस्में खाए। फौजी अपने हाथ पर उस लड़की का नाम भी लिखा। प्यार में इतना पागल था कि तमाम तरह से ऐसी वीडियो ड्यूटी के दौरान उस लड़की को व्हाट्सएप के माध्यम से शेयर किया और वीडियो कॉल चैट किया, जिसे, जिसे हम अभी दिखा नहीं सकते। आइए हम पूरी जानकारी उसी लड़की से, उसी महिला से लेते हैं कि क्या कुछ उसके साथ हुआ।
सर मेरा नाम सोनम है और मैं अयोध्या यूपी से हूँ। जी सर, मेरा मतलब एक मतलब एक फ़ौजी से मेरी शादी हुई थी और उसने मुझे धोखा दे दिया और मेरा मेरे पास उसका और मेरा बच्चा है पाँच साल का और मैं बहुत ज़्यादा दुखी हो गई हूँ सर। मेरा बच्चे को इंसाफ मिले और मुझे इंसाफ मिले, मैं इसीलिए आई हूँ सोशल मीडिया पर।
क्या चाहती हैं आप इसमें क्या चाहती हैं?
सर मैं चाहती हूँ मुझे इंसाफ मिले और उस जिसने मेरी ज़िंदगी बर्बाद की है देशराज ने, देशराज को कड़ी से कड़ी सज़ा मिले सर।
और कौन सा वो डिपार्टमेंट में है?
सर वो डोगरा रेजिमेंट में फ़ौजी था वो सर।
अच्छा उस समय पोस्टिंग कहाँ थी जब आपको प्यार हुआ था तो?
सर वो फैज़ाबाद डोगरा रेजिमेंट में।
अच्छा अयोध्या में ही पोस्टिंग थी।
यस सर अयोध्या में ही थी पोस्टिंग उसकी।
कैसे मिलन जुलन होता है आप लोग?
सर 2015 में वो मुझसे जब वो ड्यूटी करता रहता है और मैं मॉर्निंग वॉक पे जाती हूँ टहलने और वो मतलब ड्यूटी कर रहा था उस समय वो मुझे बुलवा मतलब मेरे पास आता है और बोलता है कि मैं आपसे मतलब आप मैं देखता हूँ आपको टहलते हुए और मैं आपसे मतलब प्यार करने लगा हूँ और मैं आपसे शादी भी करूँगा। आप मुझे नंबर देता है, मैं उस समय नंबर नहीं लेती उसका। उसके बाद फिर वो दो तीन दिन तक वो रिक्वेस्ट करता है मुझसे, फिर मुझे लगता है शायद सच में ये मुझसे बहुत प्यार करता है, मुझे लाइक करता है, इसलिए मैं उसका नंबर ले लेती हूँ सर। फिर हमारी बात फ़ोन पे होती है।
ऐसा नहीं लगा कि मैं गलत कर रही हूँ?
सर लगा तो, पर मैंने सोचा फ़ोन पे बात करके देखते हूँ जिस तरह से वो उस समय रिक्वेस्ट करता है इसलिए।
इतना गहरा प्यार कैसे हो जाता है?
सर फ़ोन पे बातें करते करते वो मतलब मैं कभी कभी तो विश्वास नहीं करती थी कि वो मुझसे प्यार करता है, लेकिन वो फिर हाथ पे मतलब गरम चाकू करके मेरा नाम लिखता है, मुझे बताता है कि देखो तुमसे कितना प्यार करता हूँ। फिर वीडियो कॉलिंग करके मुझे दिखाता है खुद मतलब गरम चाकू करके मेरा नाम लिखता है सोनम। मैं क्या ये सब देख के मुझे सच में लगता है कि मुझसे बहुत प्यार करता है। सर पहले तो वो मुझे शादी करके लेके जाता है लखनऊ।
हम्म,
जब मेरी शादी होती है उसके बाद वो लखनऊ लेके जाता है।
जी।
लखनऊ से वो मुझे पंजाब लेके जाता है गुरदासपुर में, जहाँ उसकी पोस्टेड रहता है उस समय, वहाँ लेके जाता है।
जी जी।
और मैं उससे मतलब पहले तो वो लखनऊ में मुझे ले जाके बहुत मारता है, पीटता है, बहुत ज़्यादा मारा उसने मुझे। लेकिन मेरी शादी नई नई हुई थी सर, मैंने इसलिए घर वालों को नहीं बताया कि वो उसने मुझे मारा पीटा। मैंने वहाँ पे भी उसको, उसने मुझसे माफ़ी मांगी, मैंने माफ़ कर दिया उसको। उसके बाद वो मुझे पंजाब लेके जाता है जहाँ वो पोस्टेड था गुरदासपुर में। वहाँ पे भी उसने मतलब मैंने कहा घर लेके चलो मुझे, मुझे घर क्यों नहीं लेके जा रहे हो। उसने मुझे नहीं बताया कि मैं घर किस लिए नहीं लेके जा रहा हूँ। बस वो यही कह रहा था कि अभी मेरी दूसरी कास्ट में शादी हुई है, मेरे घर वाले राज़ी नहीं होंगे इस शादी से, इसलिए अभी थोड़ा रुक जाओ। तो फिर वो मुझे मतलब वहाँ पे भी लड़ाई झगड़ा उसने मुझे किया, बहुत मारा पीटा मुझे, गला दबा के मुझे मारा। जब मेरी सांस रुकने लगी तब उसने वो हाथ हटाया कि मैं मर जाऊँगी। उसके बाद वो मुझे पालमपुर ले गया जहाँ वो रहता है हिमाचल में, वहाँ पे भी उसने होटल में ही रखा मुझे। और वहाँ पे भी उसने मुझे मतलब मेरा लड़ाई झगड़ा हुआ कि तुम घर क्यों नहीं लेके जा रहे हो मुझे, सिर्फ होटल होटल में तुम घुमा रहे हो, मुझे घर क्यों नहीं लेके जा रहे हो। वहाँ पे भी वो बस यही कह रहा है कि किराए के मकान में रहो यहाँ पे, जब मैं ड्यूटी से मतलब छुट्टी मेरी ख़त्म हो जाती है तब मैं मतलब तब लेके चलूँगा मैं, अभी तुम किराए के मकान में रहो पंद्रह बीस दिन। और मैंने उससे फिर इस चीज़ के लिए मैंने उससे लड़ाई की कि मुझे किराए के मकान में नहीं रहना, मैं यहाँ किसी को नहीं जानती हिमाचल में, मुझे नहीं रहना है। उस समय उसने बहुत मुझे मारा पीटा सर। सर तब लगने लगा जब वो मेरे साथ ऐसे करने लगा शादी के बाद, तब सर मुझे लगने लगा कि वो सिर्फ मेरे साथ बस मेरे साथ धोखाधड़ी ही कर रहा है, पर मैं क्या करती, मेरी शादी हो चुकी थी, मैं इसीलिए मैं सर वो जैसे कर रहा था मैं उसकी बातें भी मान रही थी और वो मैं क्या करती, मैं जब उससे बोलती तो वो मुझे मारने लगता।
अच्छा एक आपकी वीडियो क्लिप ये भी देखी गई है जिसमें आप कह रहे हैं होता है तोड़ने की कोशिश करता है मरोड़ने की कोशिश करता है इसमें कितनी सच्चाई है?
सर जब वो मुझे पंजाब में मार रहा था तब उसने मेरे साथ एस बी ए भी किया, मुझे नीचे गिरा के उसने मतलब जैसे होता है ना कि आर्मी वाले जैसे एक आदमी के साथ एक आतंकवादी के साथ करते होंगे वैसे उसने मेरे साथ किया। उस समय मुझे मारा, पहले तो गला दबाया, पहले नीचे मुझे ढकेला, पैर मेरा ऐसे ऐसे दोनों पैर को ऐसे फैलाया, उसके बाद फिर वो मुझे ऐसे ढकेल के मेरा गला दबा दिया और जब देखा मेरी सांस रुक रही है तब उसने गला छोड़ दिया उस समय।
शादी में सिंदूर उंदूर भी पहनाया गया था या फिर मंगलसूत्र भी पहनाए गए थे? कैसे शादी किया था आप लोगों ने?
सर मेरी शादी पूरी हिंदी रीति रिवाज से हुई थी, मेरे परिवार ने करवाई थी मेरी शादी, पूरे हिंदी रीति रिवाज से मंगलसूत्र पहनाया, सिंदूर दान किया, सब कुछ हुआ था सर। पंडित ने शादी कराई थी मेरी पटेश्वरी मंदिर में।
लड़ लड़के की तरफ से अ, कितने लोग आए थे शादी में?
सर लड़के की तरफ से उस समय कोई भी नहीं आया था क्योंकि वो बोल रहा था कि मेरे घर वाले राज़ी नहीं होंगे क्योंकि मेरी दूसरी कास्ट में शादी हो रही है, शादी अभी कर लेते हैं, बाद में घर वाले राज़ी हो जाएंगे शादी के बाद। फ़ोन पे बात होती थी, जब मेरा उससे थोड़ा बहुत झगड़ा हो जाता था, जब मुझे लगता कि ये मेरे साथ धोखा ही कर रहा है, तब वो ऐसे ही बोलता था कि तुम अगर मेरे पे विश्वास नहीं करती हो तो ठीक है, अगर तुम मुझसे बात नहीं करोगी तो मैं ऐसी जगह मेरी ड्यूटी लगेगी, लगवाऊंगा मैं अपनी ड्यूटी कि मैं वहाँ से वापस नहीं आऊँगा जहाँ पे डेंजर होगा, जहाँ आतंकवादी आते हैं।
फिर आपने क्या किया?
सर मैं डर गई मैं कि सच में ये कर ना ले। उस समय वो ऐसा करता भी था सर, वो कभी कभी तो मतलब रूम में बंद करके वो बंदूक भी अपने सर पे रख के मुझे आवाज़ सुनाता था और मैं डर जाती थी सर। वो मतलब बहुत सारी हरकतें ऐसी करता था सर। कभी कहता कि तूने किसी और से शादी की तो मैं उसको भी मार डालूंगा, तुझे भी मार डालूंगा, ऐसी बातें वो करता था।
कि फौजी देख के आपने प्यार किया है पैसे की भूख है आपको क्या कहेंगे?
सर अगर मुझे पैसे की भूख होती तो मैं शादी नहीं करती उससे, मैं बच्चा पैदा नहीं करती, मैं अपना बच्चा नहीं पैदा करती कभी भी, बच्चे की ज़िंदगी नहीं ख़राब करती, मैं उससे पैसा ही लेती और मैं शादी तो बिल्कुल नहीं करती और ना ही बच्चा पैदा करती। मैंने एक बच्चे को मैं पाल रही हूँ, पाँच साल का बच्चा है मेरा, मैं उसको पाल रही हूँ, उसको अभी तक पिता का उसने मतलब पिता जो होता है ना वो पिता का प्यार नहीं पा सका मेरा बच्चा, आज तक नहीं पा सका। वो बंद वो इंसान वो देशराज जो है वो मेरे बच्चे को देखने तक नहीं आया सर आज तक वो।
अच्छा आपको कहीं से धमकी उमकी मिलती है?
सर वो पहले मुझे धमकी भी देता था सर, कहता था तुझे मार डालूंगा, तेरा बोटी बोटी काट डालूंगा। सर मेरे पास रिकॉर्डिंग है ऐसी कि वो ऐसी इतनी सारी मुझे गालियाँ दे चुका है, इतनी गंदी गंदी गालियाँ मुझे बोलता है कि तू ऐसी होती तो मैं तुझे पालमपुर में बेच के आता, जहाँ उसका घर है वो मुझे वहाँ बेच के आता। उसने यही बात तक की रिकॉर्डिंग में बोल रखी है सर। बहुत ज़्यादा मुझे बोलता है, बालों से खींच खींच के मारूंगा, जैसे एक होता है ना कि एक लड़की के साथ इतनी बुरी तरीके से उसकी हत्या कर देना। अगर मैं शायद अपने भाई के साथ नहीं आती तो शायद वो मेरी हत्या भी कर देता। वो जितनी मुझे गालियाँ दिया है वो मैं शेयर करना चाहूँगी। लोग सुने कि आर्मी वाले कितनी हद तक, कितनी एक महिला के साथ कितनी गंदगी से वो बात कर सकते हैं ना, वो हर इंसान देखे उस अब रिकॉर्डिंग सुने।
आपकी आपकी एक वीडियो क्लिप ऐसी वायरल हो रही है जिसमें अ, फौजी का आपने एक वीडियो वायरल किया है और उसमें फायरिंग करते हुए आपका नाम ले रहा है और ड्यू ऑन ड्यूटी आपका नाम ले रहा है इसमें कितनी सच्चाई है?
सर इसमें पूरी सच्चाई है क्योंकि वो रिकॉर्डिंग जो वीडियो है वो उसने मुझे खुद भेजा था। वो मुझे दिखाना चाह रहा था सर कि वो वहाँ पे बंदूक कैसे चलाता है। मैंने कभी देखा नहीं था। वो मुझे दिखाना चाह रहा था कि देखो मैं ऐसे फायरिंग करता हूँ, हम ऐसे सीखते हैं, हमारी ट्रेनिंग होती है फायरिंग की। उसने इसलिए मुझे भेजा था। वो लास्ट में मुझे बोलता है Sonam I love you firing में, वो मुझे नहीं पता था। वो उसने खुद अपनी मर्ज़ी से बना के सोनम आई लव यू, क्योंकि वो मुझे भेज रहा था इसलिए उसने ये वर्ड बोला कि सोनम आई लव you. फौजी ऐसा कर ना सके क्योंकि फौजी जो है देश की रक्षा के लिए होते हैं, ना कि वो किसी की लड़की बहन बेटियों की इज्जत लूटें और उनको छोड़ दें बीच बाज़ार में। सर।
दर्शकों इस वीडियो पे आपकी क्या राय है मीडिया से क्या सपोर्ट लेना चाहेंगे क्या उम्मीद रखती हैं मीडिया से आप?
सर मैं मीडिया से बस, मीडिया भाइयों से बस, बहनों से बस यही सपोर्ट चाहती हूँ कि प्लीज़ मुझे इंसाफ दिलाइए, मेरे बच्चे को इंसाफ दिलाइए। सबसे बड़ा तो मेरा बच्चा है, मेरे बच्चे की ज़िंदगी ख़राब हो चुकी है, उस आदमी ने ख़राब कर दी, उस देश राज ने। तो प्लीज़ मुझे हेल्प दीजिए कि मुझे इंसाफ मिल जाए, मेरे बच्चे को इंसाफ मिल जाए, उस आदमी को सख्त से सख्त सज़ा मिले। सर।
बहुत बहुत धन्यवाद शुभकामना मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिलहाल इतना ही धन्यवाद।